So hello everyone Ashok Leyland के क्वार्टर वन के रिजल्ट आ चुके हैं। चलिए देखते हैं कैसे रहे रिजल्ट। यहाँ पर आप देखेंगे ये जो अमाउंट है ये करोड़्स में है। एंड गाइज यहाँ पर आप लोग हमारा व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। यहाँ पर हमने सेल का शेयर दिया था और आप देखेंगे एक ही दिन में इसके first and second target done हो चुके थे। आगे बात करूँ यहाँ पे मैं टोटल इनकम की, आप देखेंगे अशोक लीलैंड की टोटल इनकम 9,735 से 10,754 हुई है, मतलब यहाँ पर ये इंक्रीजिंग फेज में जनरेट हुई है। क्वार्टरली बेसिस में 13,000 से डिक्रीज हुई है, 10,000 हुई है इनकी टोटल इनकम। आगे टोटल एक्सपेंसेस 9,064 से ये हो गए हैं 9,994, मतलब एक्सपेंसेस इनके बढ़ गए हैं ईयरली बेसिस में। एंड क्वार्टरली बेसिस में ये 12,000 से हो गए हैं 9,000, क्वार्टरली बेसिस में खर्चे इनके डिक्रीज हुए हैं। सो आगे डायरेक्टली बात कर लेते हैं टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम की। आप देखेंगे ये सिक्स फाइव हंड्रेड फिफ्टी सिक्स से सिक्स हंड्रेड फिफ्टी एट हुई है, मतलब ईयरली बेसिस में तो इंक्रीजिंग फेज में रही, लेकिन क्वार्टरली बेसिस में ये 1508 से काफ़ी डिक्रीज हो गई है, 658 हुई है इनकी total comprehensive income. And earning per share भी आप देखेंगे यहाँ पर 1.85 से डिक्रीजिंग फेज में रहा, 1.73 जनरेट हुआ। क्वार्टरली बेसिस में भी 2.91 से ये डिक्रीज हुआ है, 1.73 हुआ है। सो ओवरऑल रिजल्ट इनके अच्छे नहीं रहे। क्वार्टरली बेसिस में भी एंड ईयरली बेसिस में भी यहाँ पे ज़्यादा खास रिजल्ट नहीं रहे। क्वार्टरली बेसिस में तो यहाँ पे ज़्यादा ही बेकार रिजल्ट रहे हैं, बाकी ईयरली बेसिस में थोड़ा सा प्रॉफिट जनरेट हुआ है। सो गाइज यहाँ पे आप देख रहे हैं गिरावट चल रही है अभी इस शेयर में। आप लोग चाहें तो मिड टर्म पर्सपेक्टिव से इस शेयर को होल्ड कर सकते हैं।